नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका कक्षा दसवीं के अध्याय तीन, लोकतंत्र और विविधता में। आपको पता है कि हम एक लोकतंत्र व्यवस्था में रहते हैं। हमारा देश विविधताओं का देश है। यहाँ लोगों की पहचान सिर्फ़ भाषा और क्षेत्र के आधार पर नहीं बनती। यहाँ पर अनेक वर्ग, धर्म, लिंग, जाति, सो विविधताओं के लोग रहते हैं। बच्चों, आज हम देखेंगे कि किस तरह लोकतंत्र सारी विभिन्नताओं और अंतरों और भाषाओं के बीच सामंजस्य बनाकर उनका समाधान देने की कोशिश करता है। आज हम चर्चा करेंगे कि सामाजिक विभिन्नता कैसे अलग-अलग रूप धारण करती है और फिर देखेंगे कि सामाजिक विभिन्नता और लोकतांत्रिक राजनीति किस तरह एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। यह करने से पहले मैं आपको मैक्सिको ओलंपिक की एक कहानी को समझाने की कोशिश करती हूँ। अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन जो उन्नीस सौ चौवन से 1968 तक रहा, यह एक ऐसा सिलसिला था जिसका उद्देश्य एफ्रो अमरीकी लोगों के विरुद्ध होने वाले नस्ल भेद को मिटाने की बात की गई थी। आप सबने मार्टिन लूथर किंग जूनियर का नाम तो सुना ही होगा। उन्होंने इस आंदोलन को पूरी तरह अहिंसक रूप दिया। उन्होंने नस्ल के आधार पर भेदभाव करने वाले कानूनों और व्यवहार को समाप्त करने की मांग की और जो अंत में उन्हें सफलता भी मिली। चलिए देखते हैं यह घटना क्या थी। 1968 में मैक्सिको सिटी में ओलंपिक मुकाबलों की 200 मीटर दौड़ में अमेरिका का राष्ट्रगान बज रहा था, पर उसमें सिर झुकाए और मुट्ठी ताने हुए दो खिलाड़ी खड़े थे। वह थे टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस। यह एफ्रो अमेरिकी थे और उन्होंने स्वर्ण और कांस्य पदक जीता था। अगर आप यह तस्वीर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यह मौजे चढ़ाए पुरस्कार लेते हुए यह जताने की कोशिश कर रहे हैं कि अमरीकी अश्वेत लोग गरीब हैं, जो लोग आत्मगौरव का प्रतीक थे। और इतना ही नहीं, कार्लोस ने मारे हुए अश्वेत लोगों की याद में काले मनकों की एक माला भी पहन रखी थी। इन दोनों ने ऐसा क्यों किया होगा? जी, आप सही सोच रहे हैं। उन्होंने अपने तरीकों से अमेरिका में होने वाले रंग भेद के प्रति अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी का ध्यान इस नस्ल भेद की तरफ़ खींचा और बंधी हुई मुट्ठियों और श्वेत शक्ति को प्रदर्शित किया।
इसके साथ रजत पदक जीतने वाले ऑस्ट्रेलियाई धावक पीटर नॉर्मल ने पुरस्कार समारोह में अपनी जर्सी पर मानवाधिकार का बिल्ला लगाकर इन दोनों अमेरिकी खिलाड़ियों को अपना समर्थन दिया। बच्चों, आपको क्या लगता है कि यह स्मिथ और कार्लोस द्वारा अमेरिकी समाज के आंतरिक मामलों को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उठाना क्या न्याय संगत था? मतलब क्या यह अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उठाए गए पहलुओं के लिए बिल्कुल सही था? क्या इसमें उनका राजनीतिक कारण था? पर बच्चों, क्या आपने ध्यान दिया है कि नॉर्मल ना तो अमरीकी थे और ना अश्वेत, वह इस विरोध में क्यों शामिल हुए? अगर उनकी जगह आप होते तो क्या करते? क्या कुछ ऐसा करते या कुछ और करते? चलिए देखते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ ने कार्लोस और स्मिथ के राजनीतिक बयान को ओलंपिक भावना के विरुद्ध क्यों माना। और बच्चों, आपको पता है कि संघ ने उनसे पदक भी वापस ले लिए और नॉर्मन को अगले ओलंपिक में उनकी ऑस्ट्रेलिया के टीम ने लिया ही नहीं। पर इसका प्रभाव अधिकार आंदोलन पर जरूर पड़ा। अमेरिका में अश्वेत लोगों के सम्मान के खिलाफ एक आंदोलन शुरू हो गया और कहीं-कहीं तो इसका रवैया बहुत उग्र भी हो गया। पर बच्चों, हाल ही में हॉस्टेड यूनिवर्सिटी में जहां इन लोगों ने पढ़ाई की थी, इन दोनों का वहां अभिनंदन किया गया और विश्वविद्यालय के भीतर उनकी मूर्तियां भी लगवाई गई। और जब नॉर्मन की मौत हुई तो उनकी अर्थी को कंधा देने वालों में स्मिथ और कार्लोस भी थे। बच्चों, अभी आपने देखा कि किस तरह से इन खिलाड़ियों ने सामाजिक बंटवारे और सामाजिक भेदभाव का अपने तरीके से विरोध किया। पर आप बताइए कि क्या ऐसा भेदभाव और नस्ल और रंग के आधार पर ऐसा भेदभाव होना चाहिए? इस पर विचार कीजिएगा। आपने पिछले अध्याय में बेल्जियम और श्रीलंका के उदाहरण भी किए थे। क्या कभी आपने सोचा है कि यह सामाजिक या राजनीतिक भेद या विभाजन किन कारणों से होता है? क्या यह जन्म के आधार पर है या पसंद या चुनाव के आधार पर? चलिए समझते हैं कि सामाजिक विभाजन जन्म पर आधारित होता है या पसंद या चुनाव या समाज के आधार पर।
कुछ के हिसाब से जन्म पर आधारित होता है, पर आपने देखा होगा कि हमारा जन्म किस परिवार में हो रहा है यह हमारे ऊपर निर्भर नहीं करता। हम किस समुदाय के सदस्य हों यह हमारे जन्म पर आधारित होता है। हम अपने आसपास देखते हैं कि चाहे कोई स्त्री हो या पुरुष, लंबा हो या छोटा, चमड़ी का रंग गोरा हो या काला, शारीरिक क्षमताएँ हो या शारीरिक अक्षमताएँ, सबकी अलग-अलग पहचान है। बहरहाल सभी तरह के सामाजिक विभाजन सिर्फ जन्म पर आधारित नहीं होते, कुछ चीजें हमारी पसंद या चुनाव के आधार पर भी तय होती हैं। बच्चों, आपने देखा होगा कि कुछ लोग अपने परिवार से अलग अपनी पसंद का धर्म चुन लेते हैं और यही नहीं, कुछ लोग खेल, पढ़ाई के विषय, सांस्कृतिक गतिविधियों का चुनाव भी अपनी पसंद से करते हैं और इन सब के आधार पर ही सामाजिक समूह बनते हैं। पर इसके साथ-साथ आपने एक चीज़ और भी देखी होगी कि यह सब विभाजन जन्म पर आधारित नहीं होते। हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है। सामाजिक विभिन्नताएँ लोगों के बीच बंटवारे का एक बड़ा कारण तो ज़रूर होती हैं, पर कई बार अलग-अलग तरह के लोगों के बीच पुल का भी काम करती हैं। विभिन्न सामाजिक समूहों के लोग अपने समूह की सीमाओं से परे भी समानता और असमानताओं का अनुभव करते हैं, जैसा अभी हमने स्मिथ और कार्लोस की चर्चा की। हम देखते हैं कि यह दोनों तो एफ्रो अमरीकी थे, जबकि नॉर्मन तो श्वेत थे, पर बच्चों इन तीनों में एक समानता थी और वह थी कि यह सभी नस्ल आधारित भेदभाव के खिलाफ थे। बच्चों, आपने देखा होगा कि कई बार एक ही परिवार के अमीर और गरीब ज़्यादा घनिष्ठ संबंध नहीं निभा पाते, क्योंकि अलग-अलग तरीके से वह सोचने लगते हैं, उनका विचार करने का तरीका बिल्कुल भिन्न हो जाता है। इस प्रकार हम सभी की एक से ज़्यादा पहचान बनती चली जाती है। इसी तरह लोग एक से ज़्यादा सामाजिक समूहों का हिस्सा भी हो जाते हैं। दरअसल हर संदर्भ में हमारी पहचान एक अलग रूप ले लेती है या एक अलग रूप धारण कर लेती है। बच्चों, आज हमने उदाहरणों के माध्यम से समझा कि सामाजिक विभिन्नताओं और अंतरों और असमानताओं के बीच सामंजस्य बिठाना और उनका सर्वमान्य समाधान निकालना कितना ज़रूरी है। हमने देखा कि स्मिथ और कार्लोस ने सार्वजनिक अभिव्यक्ति के माध्यम से अपनी बात कहने की कोशिश की और इसके साथ हमने देखा कि सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति किन आधारों पर की जा सकती है या कही जा सकती है।
चलिए अब बात करते हैं कुछ प्रश्नों की। बट प्रश्न करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आज जो विषय हमने पढ़े या जो हमने समझे, क्या वो आपको समझ में आए? चलिए कुछ प्रश्न कर लेते हैं। प्रश्न पहला, सामाजिक विभिन्नताएँ क्या होती हैं? दूसरा प्रश्न, एफ्रो अमरीकी से आप क्या समझते हैं? तीसरा प्रश्न, अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन क्या था और क्यों था? चौथा प्रश्न, मार्टिन लूथर किंग जूनियर कौन थे? पांचवा प्रश्न, अश्वेत शक्ति आंदोलन से आप क्या समझते हैं? छठा प्रश्न, क्या हर सामाजिक विभिन्नता विभाजन का रूप लेती है या नहीं? उदाहरणों के माध्यम से इसको समझाइए। सातवां प्रश्न, सामाजिक भेदभाव की उत्पत्ति का आधार क्या होता है और इस पर अपने विचार दीजिए। बच्चों, इसके साथ-साथ कुछ एक्टिविटीज़ भी करते हैं और मुझे लगता है कि आप सब ये एक्टिविटीज़ करने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। एक्टिविटी नंबर वन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि भारत एक विविधताओं का देश है। दुनिया के लगभग सभी प्रमुख धर्म के लोग यहाँ पर रहते हैं। यह विभिन्नता हमें भौगोलिक स्थिति में भी देखने को मिलती है, जैसे यहाँ पर पर्वत, समुद्र तट, मैदान, पठार और तरह-तरह की भूमियाँ हैं। इसके साथ-साथ 22 अनुसूचित भाषाएँ, सैकड़ों संस्कृतियाँ और अनगिनत परंपराएँ और कुछ प्रमुख त्योहार जैसे दिवाली, ईद, दुर्गा पूजा, क्रिसमस, नवरात्रि, ईस्टर, गुरु नानक जयंती आदि। ये सारी विविधताएँ हमारे देश में मौजूद हैं। क्या विविधता एक देश के लिए आवश्यक है? अगर है तो क्यों, और इस विविधता से क्या लाभ होता है? सोचिए। एक्टिविटी नंबर दो, लोकतंत्र सामाजिक विभिन्नता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता को कैसे समायोजित कर सकता है? अपने विचारों को चित्रों के माध्यम से व्यक्त करें। एक्टिविटी नंबर तीन, बच्चों आपकी कक्षा में अनेक धार्मिक छुट्टियाँ आप किस तरह से मनाते हैं? उनकी कुछ झलकियाँ एक कागज पर चित्रों के माध्यम से आप व्यक्त कर सकते हैं। एक्टिविटी नंबर फोर, बच्चों इसमें हम बहुत ही रचनात्मक और विचारों को प्रोत्साहित करने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कैसे। आपको क्या करना है कि एक बड़ा पेपर और कुछ रंगीन मार्कर लेने हैं और उस पेपर पर एक बड़ा सा फूल बनाना है। अब हर एक बच्चा आएगा और उस फूल में अपनी पसंद का रंग भरेगा।
एक्टिविटी नंबर पाँच। बच्चों, आप व्यंजन संस्कृति की विरासत को भोजन के साथ भी मिला सकते हैं। आप इडली, डोसा, पुलाव, बिरयानी जैसे व्यंजनों के साथ विविधताओं का आनंद ले सकते हैं। देखिए, है ना कितना इंटरेस्टिंग। अब मैं चाहती हूँ कि आप इनमें से कोई ना कोई एक एक्टिविटी ज़रूर कीजिएगा और विभिन्नताओं को समझने की कोशिश भी कीजिएगा। बाकी का अध्याय और अगले विषयों की चर्चा हम अगले सत्र या अगले सेशन में करेंगे। और जाते जाते श्री भीमसेन जोशी और उनके साथ श्री पीयूष पांडे और अनु अशोक पटकी जी द्वारा रचित देश की एकता और अखंडता को बढ़ाने वाले, देश की विभिन्नता और विभिन्न समुदायों में एकता को दिखाने वाले यह गीत की दो पंक्तियां जरूर बोलना चाहूंगी। मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, सुर की नदियां हर दिशा से बहते सागर में मिले, बादलों का रूप लेकर बरसे हल्के हल्के। मिले सुर मेरा तुम्हारा और सुर बने हमारा, मिले सुर मेरा तुम्हारा और सुर बने हमारा। इसी के साथ धन्यवाद और नमस्कार।